सुनिए, मेरा नाम रोहन है, क्या आप मुझे बता सकती हैं कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाईं प्रदान करती हैं? हाँ, बिल्कल, मेरा नाम गीता है, और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योक्त एक कंप्यूटर है, जिसके जरिये मैं विभिन सेवाईं जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में, बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का भुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आदी आदी सुविधाएं प्राप्त करा सकती हूँ, अच्छा, इसका मतलब बेरे गाउवालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रुत नहीं है, नहीं, बिल्कल नहीं, यदि गाउव में इंटरनेट युक्त कंप्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाउवालों को इन सुविधाओं को प्राप्त करने ही दू शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है, अरे ये तो बहुत है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाउवाले भी मेरी तरह बहुत हां बिलकुल, आप इन्हें गाउवालों को अवश्य बताईए, सुनिये, मेरा नाम रामप्रसाद है, आप कौन-कौन सी ओनलाइन सेवाई प्रदान कर सकती हैं, क्या मेरे शहर गए बगैर आप मेरी बिजली बिल का भुक्तान यहीं से करवा सकती हैं, मुझे यात्रा करने में बड़ी तकलीफ होती है, हां बिलकुल, आप इतनी दूर गए बगैर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं, ऐसा है, तो ये मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा, क्या आप कंप्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं, हां बि बता सकती है, हां इंट्रनेट के जरिये ये सभी सुविधाएं आप अपने गाउं में ही प्राप्त कर सकते हैं, मैने सुना हैं कि आज कल इंट्रनेट की सुविधा मुबाईल फोन तर भी उपलब दे, क्या यह सात्य है, हां रोहन, नकेषे मुबाईल फोन बलकि आज कल ल और टाबलेट के बारे में सिखा सकती हैं। बिल्कुल रोहन, कृपया बैट जाएं। मैं आपको कम्प्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूं। बाकी आप लोग भी बैट जाएं। जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक पता सकूं। सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है। कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है जिसका उप्योग, आकडों, वसूचनाओं के संकलन, वप्रसंसकरन के लिए किया जाता है। हम कम्प्यूटर से क्या क्या कर सकते हैं। कम्प्यूटर के जरिये मीलों दूर रहने वाले परिवार के सदस्यों वह मित्रों से जड़ा जा सकता है। रेल टिकेट बुक कर आई जा सकते हैं, बैंक खाते में लेंदेन किया जा सकता है, सूचनाए एकत्रित की जा सकती है, खेल खेले जा सकते हैं, गाने सुने जा सकते हैं, और सिनेमा पिच्चर देखी जा सकती है, अब हम कंप्यूटर वह उसके विभिन हिस्सों के बारे में सी किसी कार्य को पूरा करने के लिए computer निर्देशों की जिन समूह या समूहों का पालन करता है उन्हें software कहते हैं आपका मतलब है कि screen पर दिखने वाले सभी icons software होते हैं हाँ रोहन, software computer में program होते हैं जिनसे हम भाति-भाति के काम करते हैं अब हमें विभिन उपकर्णों के विशे में जानना चाहिए, जिनसे कम्प्यूटर बनता है। कम्प्यूटर के तीन अंग होते हैं। पहला, Input Device, दूसरा, Processing Device, तीसरा, Output Device. जैसे एक ट्राक्टर को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवशक्ता होती है, कम्प्यूटर में डाटा भरने, निर्देश अत्वा सूचनाई संकलित करने के लिए जिन उपकर्णों का प्रियोग किया जाता है, उन्हें Input Device कहते हैं। इन चित्रों को देखो, ये कुछ Input Devices हैं, जिनका प्रियोग कम्प्यूटर में होता है। ये Input Device निम्न है, Pen Drive, Mouse, Keyboard, CD, Microphone, Keyboard और Mouse प्राथमिक Input Devices हैं। यह बिल्कुल Typewriter के Keyboard की तरह दिखता है। हाँ, इसमें कुछ अतरिक बटन अवश्य है। सामाने Keyboard के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते हैं। क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रयोग किसले के आजाता है। अंक बटनों की सहायता से कैलकुलेटर की भाती कंप्यूटर में अंक भरे जाते हैं। नविकेशनल बटन मार्गदर्शक बटन होते हैं जो मॉनिटर पर पेज दिखने में सहायक होते हैं। प्रोग्राम में Page Up बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है। प्रोग्राम में Page Down बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है। प्रोग्राम में Home बटन करसर को विशे के आरंभ में ले जाता है। प्रोग्राम में End बटन करसर को विशे के अंतिम लाइन में ले जाता है। प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं, जो कम्प्यूटर में पठनिय विशे में संशोधन करने में सहायक होते हैं। ज्यादातर लेक संपादन प्रोग्रामों, INSERT बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है. डिलीट बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर दाईं और मिटाता है. बैक स्पेस बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर बाई और मिटाता है ये चार बटन किस काम के लिए प्रयोग किये जाते हैं? ये चारो बटन दिशा निर्देशक बटन कहलाते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों में उपर की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर उपर की और ले जाता है। ज्यादतर प्रोग्रामों में इसके बटन चल रही प्रक्रिया समाप्त कर देता है। कंट्रोल और अल्टरनेट बटन क्रिया परिवर्तन बटन है जो ज्यादतर प्रोग्रामों में विशिष्ट कारे और माउस की क्रिया को या तो परिवर्तित कर देते हैं या तो बढ़ा देते हैं। विंडो बटन विंडोज के स्टार्ट मिनू को सक्रिय कर देता है। यह बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे की टास्क बार के स्टार्ट बटन पर क्लिक करने से होता है। अब तक हमने कीबोड के विभिन बटनों के बारे में सीखा। अब हम माउस के बारे में सीखते हैं। माउस एक दिखाने निर्देशन करने वाला यंत्र है जिसका प्रयोग कम्प्यूटर स्क्रीन पर दिखने वाले विशे आइकन्स को इंगित कर उनसे परस पर संबंद बनाने में होता है। आप देखेंगे कि जैसे ही माउस चलाया जाता है वैसे ही माउस चलाय जाने की दिशा में एक छोटा तीर स्क्रीन पर चलता है। इस तीर को पोइंटर कहते हैं। पॉइंटर की सहायता से कंप्यूटर को प्रक्रिया के लिए डाटा वर निर्देश उपलब्द कर आए जा सकते हैं। माउस पर दो बटन भी होते हैं, बाया बटन और दाया बटन। माउस के दोनों बटनों के बीच में एक खूमने वाला चक्का भी होता है, जिसकी मदद से प्रलेक या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है। ये माउस द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं। माउस के बाया बटन को एक बार दबा कर स्क्रीन पर किसी प्रोग्राम को चुना चा सकता है। माउस के बाय बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया चा सकता है। माउस के दाय बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मिनू खुलेगा। गूमने वाला चक्का स्क्रीन पर पेज को उपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है। जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है। उसी तरह कम्प्यूटर में वह यंत्र जो डाटा संग्रहन और संरक्षन को नियंत्रित करते हैं, वह प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाते हैं। कम्प्यूटर प्रोसेसर या CPU प्रोसेस की जाती है, फिर कम्प्यूटर की मेमरी या RAM में संरक्षित की जाती है। जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला थ्रेशर एक आउटपुट मशीन है, उसी तरह कम्प्यूटर के साथ परिणाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं, उन्हें आउटपुट यंत्र कहते हैं। मॉनिटर एक बहुत ही सामाने आउटपुट यंत्र है, मॉनिटर स्क्रीन है जिसका प्रयोग आउटपुट जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है, मॉनिटर दो तरह के होते हैं, केथोर्ट रेट्यूब और फ्लाट पैनल डिस्प्ले, प्रिंटर कॉपी कहते हैं और उसे च्छाप कर निकालता है, जिसे हार्ड कॉपी कहते हैं, कंप्यूटर पर दिखने वाले किसी चित्र या लेख को सॉफ्ट कॉपी कहते हैं, तथा उसे के चपे हुए को हार्ड कॉपी कहते हैं, प्रिंटर तीन तरह के होते हैं, इंक्जिट और dot matrix printer speaker एक output यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं speaker के बिना हम गाने अत्वा आवाज विश्यों आदी को सुन नहीं सकते headphone computer से आवाज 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 देता है ये speaker की तरह होते हैं किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ती आवटपुट सुन सकता है projector एक output यंत्र है जिससे किसी लेक या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है अधिकतर projector का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुती करण में होता है जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं अब तक हमने कई तरह की input, processing वो output डिवाइसों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में भाग लेंगे दीदी, computer, side data कहा संचित करता है? जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्चक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह computer data संचित करता है जिसे computer memory कहते हैं computer की memory दो तरह की होती है प्राथमिक अथवा मुख्य memory और दुटियक memory मुख्य प्राथमिक memory बहुत तेज है इसे RAM कहते है इसका Earth Random Access Memory अथवा RAM होता है computer की गती RAM पर निर्भर करती है data और निर्देश मुख्य memory में संचित रहते हैं जहां से ये process कर result प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते हैं RAM वह memory होती है जहां सारे program संचित किये जाते हैं computer की गती RAM पर निर्भर होती है cache memory वह memory है जो RAM का अंग होती है और processor के बहुत पास होती है इसका प्रयोग processing गती को सुधारने में किया जाता है प्राथमिक memory सीमित होती है इसलिए असीमित data को सुरक्षित करने के लिए दुवित्यक memory का प्रयोग करते हैं चुकि computer दुवित्यक memory पर सुरक्षित data को सीधे process नहीं कर सकता अतय process करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ डिवाइस हैं जो दुवित्यक memory की तरह कारे करती है pen drive, hard disk और dvd तो एक computer data को अबने memory में कैसे सुरक्षित करता है computer सभी सुचनाएं केबल दो अंकों 0 और 1 में संचित करता है एक अकेली binary digit अर्थाद 1 अथवा 1 0 को bit कहते है 8 bits के group को 1 byte कहते है इस सार्णी को देखो इसमें bits और bytes के बीच की संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और hardware को नियंतरत करने के लिए प्रयोग किये जाते है software कहलाते है software programs निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो computer को निर्देशित करते है कि क्या करना है और कैसे करना है software दो प्रकार के होते है application software और system software application software वो प्रग्राम होते है जो उप्योग करता को computer में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते है Microsoft Word और Open Office Draw application software के उदाहरन है जो program computer hardware से सीधे जुड़े होते है system software कहलाते है computer चलाने के लिए आपको एक operating system की आवश्यक्ता होती है जो एक system software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस activity में भाग लेते है अवश्य जाचा मैं सब कुछ समझा दूगी सबसे पहले मैं आपको computer के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ यह monitor है यह television की तरह है और इसकी screen पर output देखा जाता है यह system box है इसमें central processing unit अर्थात CPU होता है यह CPU ही computer का मुख्य दिमाग होता है यह keyboard और mouse है यह दोनो input device हैं जिसके द्वारा computer में data भरा जाता है computer को जोडने के लिए सबसे पहले उसे maze पर रखिए तब system box के बगल में monitor रखिए system box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाइसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिनें port कहते हैं अब इस तरह से monitor system से जोडा जाता है system box video port को VGA port कहते हैं इससे monitor को जोडने वाले तार को VGA cable कहते हैं VGA cable के एक सिरे को system के VGA port से तथा दूसरे को monitor से जोडा जाता है keyboard दो प्रकार के connector वाले होते हैं PS, two connector अथवा USB connector keyboard को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोडा जाता है mouse को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोडा जाता है उसी तरह यदि आप printer को जोडना चाहते हैं तो उसके connector जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समानांतर port अथवा USB port को system के उप्युक्त port में जोड दें अब हम computer को बिजली के main board से कैसे जोड सकते हैं computer दो बिजली supply के तारों के साथ आता है एक बिजली supply तार को system unit के बिजली supply plug में तथा दूसरे तार को monitor के port से प्लग करें उसके बाद दोनों तारों को बिजली के port से या UPS से जोडें क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि computer को कैसे जोडते हैं बिल्कुल computer चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले system unit वो monitor दोनों की बिजली supply चालू करें तब system unit का power button दबा कर उसे चालू करें वो monitor का power button दबा कर उसे चालू करें अब कुछ क्षण इंतिजार करें और देखें कि monitor पर display आने लगा है इसे boot screen कहते हैं दीरे दीरे सभी software लोड हो जाएं तो computer प्रयोग के लिए तयार है धन्यवाद गीता पहली बार न केवल computer को देखा है बलकि उसे चालू करना भी सीखा है हाँ, computer के विशे में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी अब क्या आब हमें mobile phone वो tablet के बारे में भी बता देंगी बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि mobile phone वो tablet कैसे चलाते हैं हाँ, मैं भी इन चीज़ों के बारे में सीखना चाहता हूँ हाँ, पहले हम mobile phone वो tablet के विभिन अंगों, कारयों वो उपयोगों के बारे में चानते हैं जैसे आप जानते हैं कि basic mobile phone एक ऐसा यंत्र है जिससे आप call कर सकते हैं call प्राप्त कर सकते हैं, वो message लिख कर भेज सकते हैं वो प्राप्त कर सकते हैं आधुनिक मुबाइल फोनों में कई तरह की विशिष्टाएं होती हैं, जैसा की इंटरनेट, खेल, क्यामरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली, यह फोन स्मार्टफोन कहलाते हैं, कुछ मुबाइल फोनों में दो-दो सिम कार्ट एक साथ ही फिट हो जाते हैं इन्हें डूल सिम फोन कहते हैं, फोन के विभिन अंगों को देखें गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि फोन में सिम व बैटरी कैसे डालते हैं? बिल्कुल बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें, पहला फोन को स्विच आफ कर दें और पीछे का कवर निकाल दें उसके बाद फोन की बैटरी निकाल दें, तब सिम खाँचे में सिम डाल दें अंत में बैटरी वक कवर पुनह लगा दें और फोन को चालू करें धन्यवाद गीता, मुझे फोन की बैटरी चार्ज करने में भी समस्या होती है चिंता ना करें, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें पहला, चार्जर को दिवार पर बिजली के बोर्ड में लगाएं तब चार्जर को फोन में लगाएं कुछ समय बाद, जब मुबाइल बैटरी फुल दिखाए तो पहले चार्जर को फोन से निकालें, फिर दिवार से निकालें मैं आपको सिखाती हूँ कि फोन के बटनों को लॉक वो अनलॉक कैसे किया जाता है हमें बटनों को लॉक क्यों करना चाहिए चाचा जब आप लंबे समय तक फोन का प्रयोग न कर रही हूँ तो उसे लॉक करके रखना अच्छा होता है इसकी यह प्रक्रिया है फोन लॉक करने के सिलेक्ट मेन्यू पर जाईए और स्टार बटन दबाईए अब यह लॉक कैसे खुलेगा? इसे खोलने के लिए फोन का अनलॉक बटन दबाईए और तब स्टार बटन दबाईए में पास यह नया मोबाईल है और मुझे यह तक नहीं पता है कि इसकी विशेष्टाएं कैसे देखें। आप अपने मुबायल के विशेष्टाएं देखने के लिए पहले मिनू आइकन चुएं या मिनू बटन दबाएं जिससे फोन के सारे फीचर दिखाई पढ़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकन को चुएं या बटन को दबाएं। सेटिंग तब टोन चुने और फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं। तब गैलरी खोलने के लिए खिसक कर गैलरी पर जाएं। जहां पर कई रिंग टोनों की सूची दिखाई देगी। अब आप अपनी इच्छा अनुसार टोन का चैन कर सकते हैं। टाच स्क्रीन फोन रिंग टोन बदलने की प्रक्रिया। पहला Home icon को चुए, फिर Menu icon को चुए, फिर Personalization Settings icon को चुए, फिर Settings icon को चुए, फिर Profile setting icon को चुए, तब Ringtone या Notification Ringtone icon को चुए, तब Ringtone की सुची में खिसक कर अपनी इच्छानुसार Ringtone चुने, तब ठीक ओक तुए अपने फोन में अलारम सेट करना चाहता हूँ, क्या सुबह जल्दी अलाम सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं? निम्न प्रक्रिया से आप सुइम कर सकते हैं, बेसिक फोन के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुने, फिर अलाम घड़ी उसके पश्चात अलाम का समय सेट करके सेव चुने, फिर खिसक कर Ringtone पर जाएं, यदि आप अलाम को दोहराना चाहते हैं, तो चैन के विकल्प मे जा, दोहराना, फिर दिनों का चैन कर संपन चुने, टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाएं, पहले मेनु को चुएं, तब घड़ी को चुएं, तब अलाम को चुएं, अलाम का समय सेट करके सेव चुने, दीदी, क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती है? हाँ, जरूर, मैं अभी बताने ही वाली थी टाबलेट एक compact device है, जो एक smartphone अत्वा, एक laptop, अत्वा computer की तरह है आजकल टेबलेट अपने सुविधा जनक आकार और feature के सरल उपयोग के कारण बहुत लोकप्रिय हो गए है इनका उपयोग हम इंटरनेट पर browser, mail चेक करना, download और किताबें पढ़ने, game खेलने, वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टाबलेट विभिन प्रकार के होते हैं, यहाँ पर कुछ है बुकलेट टाबलेट PC का सबसे सरल तम रूप है, जो किताब की तरह दिखता है इस डिपाइस के दोनों तरफ डिस्प्ले होता है, और इसकी कारेप्रणाली दोनों तरफ चूने से कारे करती है यह हस्तलेग को पहचानने वाला सौफ्ट्वेर होता है, जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है, जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं स्लेट, सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टाबलिट पीसी है, जो अधिकतर मनुरंजन के लिए, फिल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जात Convertible Tablet लगभग पारम परिक लैप्टॉपों की तरह के ही होते हैं। दिये गए स्लोट के जरिये स्लेट PC में जोड़ कर टाबलेट PC में बदले जा सकते हैं। एक रगड टाबलेट उन उपियोग करताओं के लिए अच्छा है जो कठिन वातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं। इनकी अंदर की हाड ड्राइव जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाव बनाता है। यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उपियोग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6-7 घंटे चार्ज करना चाहिए जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए। हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं। के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए। डिवाइस में उर्जा सन्रक्षन हेतू पावर सेव बटन को दबा कर स्क्रीन को बंद किया जा सकता है। स्क्रीन को पुनह चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दोबारा करें। डिवाइस को बंद करने का सही चरीका क्या है? जब आपको डिवाइस बंद करनी हो तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें पहले पावर बटन को कुछ क्षण के लिए दबा कर रखें तब टाबलेट को बंद करने के लिए मैनू खुलने पर दिखाई देगा तब पावर ओफ पर टच कर डिवाइस को बंद करें एक टाबलेट की होम स्क्रीन एप्लिकेशन फंक्शन मैनू के लिए स्टार्टिंग पॉइंट है आप अपनी होम स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्टकर्ट फोल्डर को जोड़ करके कस्टुमाइज कर सकते हैं अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएं अत्वाबाएं खिसकाएं तो तुमने सीखा कि कैसे लैप टॉप, कम्प्यूटर, मोबाइल फोन और टाबलेट को इस्तिमाल करते हैं अब हम इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं